इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता दें कि खुशिया अधूरे आचल की बॉबी कुमार जिसके निर्मातन निर्देशक है 70 mm फिलिक्स पर रिलीज कर दी गई है हम आपको बता दें कि बॉबी कुमार पहले भी अपनी फिल्मों के माध्यम से संदेश देने में काम्याब रहे हैं एक बार फिर उन्होंने ट्रांसजेंडर प्रस्ट गूमी पर अपनी फिल्म खुशिया अधूरे आचल की जनता के सामनी रखी है और इस फिल्म में खुद बॉबी कुमार ने अभी ने किया है जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आजकल लैट्फिलिक्स पर फिल्मों को रिलीज किया जा रहा है जिसमें बॉलिवुड स्टार अमिता बच्चन की फिल्में भी शामिल है ऐसे में बॉबी कुमार की फिल्म 70 mm फिल्क्स पर रिलीज होना अपने आप में काबिले तारीफ है और इस फिल्म में एक संदेश दिया गया है कि लाचार और बे सहारा बुजरुगों का आप सहारा बनिये और बॉबी कुमार की इस अफिल पर यहाँ भी देखने में आ रहा है कि सोसल साइट पर लोगों ने इस मुहिम को रंग देना अब शुरू कर दिया है कई मामलों में देखा जा रहा है कि लोग अब ऐसे बे सहारा बुजरुगों को अपना रहे हैं आईए ज़्यादा जानकारी के लिए सीधा लिए चलते हैं आपको बॉबी कुमार के पास बॉबी कुमार आपका बहुत बहुत स्वागत है थैंक्यू सो मच गोशन जी और सबसे पहले तो आपके नीज फॉल्डर के तरफ से में बहुत बहुत बधाई आपका जो यह नीज फॉल्डर नीज चैनल है बहुत तरक्की करें और ऐसे समाजिक मुद्ध को उठाए तो ऐसे अक्सर हम देखते रहते तो बहुत अच्छा लगता है थैंक्यू सो मच बॉबी जी इस फिलम का नाम है खुशिया अधूर आचल की इस नाम से ही एक कहानी में त्विस्ट नजर आता है तो हम चाहेंगे कि आप हमारे दरश्कों को बताएं कि फिलम की कहानी क्या है जिरूर जिरूर क्यों नहीं इस लिए सबसे पहले तो गोचन जी हम इस टॉपिक पे आने से पहले कुछ बाते हम लोग अगर आज की जो सिच्विशन है जिसके कर लेते हैं अच्छा लगता हमें जी जी प्रिकिए आज कर जहां तीन महीने से लोग महामारी से मतलब जिन्जिगी और मोस से जूज रहे हैं हरे किं सब्सक्राइब जानता है और मुझे लगता है कि इस तरह की हरकत ही कर रही है लेडी मुझे लगता कि वो औरत के देश में बीमार आदमी है उसकी सोच जो एक बीमार आदमी होता है उस तरह की सोच उसमें बना ली है जी तो जहां हर एक समाज का वर्क बच्चे से लेके बड़ा बूड़ा हर एक उसके सीदेश शोद देखते हैं घरों में और अच्छा भी लगता है कि वो कुछ नए नए ट्विस्ट लेके आती है लेकिन आज जब एक ऐसा समाजी की मुद्दे पर उसमें ट्रिपल एक्स जैसे जो फिल्म बनाई है और वो जो हमारे जो देश के जवान हैं जो हमारे पीमाओं पर जाकर हमारी रक्षा करते हैं हमारी मा बहन बेट्यों की जान क्या ही मतलब सलामत रखने के लिए वो अपनी जान खुद दे देते हैं तो वहां पर उनकी वर्दी के उपर उन्होंन बड़ागनाओं का देश है यहां पर इतनी बड़ी बड़ी विरागनाओं ने जनम लिया है जो उधान बन गया लोगों कि और हम कैसे कि हमें ऐसी चीज बनानी चाहिए कि जहां पर लोग प्रेरी तो हुट ताकि हम अपने बच्चों में आने वाली जो लड़किया हैं यहां रहा तो यह को फिर के देख सकता है इस रहे है कोई डैट देख सकता है इसे के सिसी स्थीफ मै 이제 रेख धुद भार जी कि रहे हैं मैंने बाला जी का और जी 2 शो speaks मैंने इस भी मतलब जहां ते नहीं आरा मुझे तो जो दागबर जो दागबर में मेरा इच्छा पॉपलर करेक्टर प्ले किया उसके शो में तो इस तरह की शो में काम करना मुझे बहुत अच्छा लगता है लेकिन अगर बाये कभी इस तरह के शो मुझे ओफर हुए तो में मेरा भी अपना पोड़ोप्शन हुट्स में कोई काम करना है लोग हो इस एक अजिए बहुत हम आज कल बच्चे अपने अपने माबाप को बीच रस्ते पर चोड़ देते हैं और उनके बच्चों क्या है मतलब मापों क्या हालत होती है यह हमने यह दिखा कि अगर कृमी कान और जिन घरों में माबाप नहीं है तो उनको अक्सेट की जिए उनको माबाप मिलेंगे उनको बच्चे मिलेंगे तो ये समाज में मेरी ये फिल्म अभी अभी 70 mm फिलिक्स पर रिलीज हुई है और बहुत दिल से शुक्रियादा करना चाहूंगा मैं उसका कि जिन्होंने मेरी फिल्म को देखा और अपनी एप पर चलाया और फिल्म आज की देखी अगर आप अमिता वच्चन जैसे बड़े स्टारों की फिल्म में रिलीज हो रही है ऐसे में 7 की mm फिल्क्स पर आपकी फिल्म का रिलीज होना आप क्या मानते हैं इसको मैं मुझे बहुत खुशी हुई है क्योंकि मुझे पता कि इसते पहले मैंने अपनी फिल्म को कई जंगे मतलब बेजा था जैसे एमोजोन है या और वी चीजे जहां पर बड़ी-बड़ी फिल्में रिलीज हो रही है और अलु एप है जिस तरह कई सारी एप हैं तो मैक्स प्लेयर एप है तो वहां पर मैंन अपनी फिल्म को बेजा तो उन्होंने अच्छा रिवियूज दिया लेकिन उन्होंने यह कहा कि बोगी जी हम आपके फिल्म ले सकते हैं कोई ऐसी बात निपकि आपे दोनों चीजे बहुरी पार्फुल है इस फिल्में मेकिंग भी अच्छी है में और आपका जो कंसेक्ट है वो बहुत तरह लगा लेकिन हमारे यहां पर हम इसमें सेक्स नहीं है तो यह जब सेक्स की बात आई तो मेरे कान खड़े हो गए कि मतलब अगर मैंने कोई चीज मैसिज मनाई है को लोगों को एक अच्छा संदेश देना चाहती है मेरी फिल्म और वहां सेक्स ना हो तो मे पर आप अपनी फिल्मों को दे सकते हैं वो बड़ी रिस्पेक्ट और इजस्ते आपकी फिल्म लेंगे और उसका जो भी पैसा है या जो भी उसका मिलेगा तो वो जुरूर उसको आपको कॉंट्रेक्ट जैसे साइन करेंगे वो लोग वो उसका अच्छा लगा मॉभी जी इस फिल्म को रेटिंग में सैवन स्टार मिले लेकिन फिर्पियम आफ से जानना चाहेंगे कि दर्शक इस फिल्म को क्यों देखें तो अब यह जी पर मेरी फिल्म चल रही है कि दो दिन पहले यह च्छे पे ती और आज मैं जैसे श्टक आर्ट की रेटिंग चल देगा नह सफल रहा कि लोग मेरी फिल्म को देख रहे हैं पच्छी बंगॉल दिल्ली में आप को डाउनलोड करने रहे हैं हरियाना और काफी स्टेटों में फिल्म धीरे धीरे जा रही है तो मेरे लिए तो बहुत बड़ी बात है कि बाइसमें का कंसेट जिसम के अंदर इतनी समाज में दिखाया है और कुछ आगे मोटिविशन लोगों के लिए बनाया है मैं जी चलते चलते आखरी अपील हम आप से करना चाहेंगे अगर इस प्लम को लेकर आप हमारे दर्शकों से कोई अपील करना चाहें तो आपका स्वागत है हाँ जूरूर क्यों ही मैं अभी र जाते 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 जाना तो कहां है आप बहुत कुछ देखना जिन्दगी में और इस महा मुझे जो करोना जैसा महा यूद है इससे हमें विजह फते करना है आपको भी करना मुझे करना और जितनी भी मेरे भाई भेहने जितनी भी माता हैं सब को इनको करना है जिस तरह का संदेश आप देना चाहते थे फिल्म में कि जो बे सहारा बुजर्गों उन्हें आप समाले ऐसा ही मामला पूरा सोचल साइट पर आया फेस्बूक पर देखन पर देखा कि तीन-चार बच्चों ने एक बुड़ी अम्मा को अपने घर में अक्टैप्ट कर लिया तो मेरा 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 दिमाग खुल गया कि आपने जो चीज सोची वह सामने प्रेजेंट हो गई और मैंने तुरंत चिद्धा की लोग इस तरह का करे और मेरा फिल्म मनाना तो यह थे हमारे साथ बॉबी कुमार जो जुड़ रहे थे अपनी फिल्म खुशियां अधूरे आचल की को लेकर और इन्होंने बताया कि किस तरह फिल्म का जो असर अभी से लोगों के साथ होने लगा है और इनकी अपील अब लोगों पर असर भी करने लगी है जिसकी वा